दूसरी कक्षा के बच्चों को आज एक बहुत ही रोचक कहानी सुनना है। बच्चों, आपके हिंदी पाठ्य पुस्तक के पेज नंबर पंद्रह पे देखिए। पेज नंबर पंद्रह पे एक कहानी है। इस कहानी का नाम है किसी से कहना मत। वाह, नाम भी बहुत सुंदर है, किसी से कहना मत, यानी कि हम लोगों को किसी से नहीं कहना है, है ना? तो चलो देखते हैं इस कहानी में है क्या। वैसे चित्र में तो दिख रहा है एक हाथी, है ना? और हाथी के लगता है पंख भी लगे हुए हैं, हाथी उड़ रहा है और टीटू उसको अचरज से देख रहा है, है ना? सच में हाथी उड़ता तो है नहीं, और हाथी उड़ कैसे रहा है भाई? चलो अच्छा हो कि हम लोग कहानी को पढ़ ही लें, है ना? सिर्फ चित्र से तो पता नहीं चलने वाला है क्या है कहानी में। देखते हैं ना। एक रात की बात है। ओ, दिन की बात नहीं है, रात की बात है। टीटू अपने खेत की रखवाली कर रहा था। ओ, यानी ये जो फोटो है वो टीटू का है, और टीटू के और इसके सामने जो खेत है वो टीटू के खेत हैं, लहलहाते हुए खेत, है ना? अचानक उसे दिखा आसमान से उतरता पंखों वाला हाथी। ओ, मतलब कि जब टीटू अपने खेत की रखवाली कर रहा था ना, तभी अचानक उसे क्या दिखा? एक हाथी दिखा जो कि पंखों वाला था और आसमान से उतर रहा था। ओ, पता नहीं डरा होगा, डर भी सकता है ना। हाथी, हाथी को देख के तो लोग डर जाते हैं, फिर पंखों वाला हाथी, उड़ने वाला हाथी। अच्छा हो कि हम लोग कहानी को आगे देखें क्या होता है ना। हाथी बहुत मिलनसार निकला। ओहो, ये तो अच्छी बात हुई। हाथी बहुत मिलनसार निकला, यानी कि वो तो दोस्त जैसा निकला। वह टीटू से बातें करने लगा। वाह, कुछ ही देर में दोनों में दोस्ती हो गई।
हाथी ने टीटू को बताया, हमारे यहाँ पर तो तरह तरह की मिठाइयाँ और फल होते हैं, बहुत बड़े बड़े। हमारे अंगूर तुम्हारे सेब जितने और हमारे सेब तुम्हारे तरबूज जितने बड़े होते हैं। टीटू ने कहा, अरे यार, कभी मुझे भी अपने साथ ले चलो। बच्चों, कहानी समझ रहे हैं ना आप लोग? हाथी ने क्या क्या बताया? हाथी ने बताया कि हाथी जहाँ से आया है, वहाँ के जो अंगूर हैं वो सेब जितने और सेब जो हैं वो तरबूज जितने। पता नहीं तरबूज कितना बड़ा होगा, है ना? तो टीटू को मज़ा आने लगा। तो टीटू ने कहा, अरे यार, कभी मुझे भी ले चलो। बच्चों देखो और एक तस्वीर। हाथी उड़ा जा रहा है और बहुत सारे लोग पूंछ पकड़ करके हाथी से लटके हुए हैं। अच्छा इस चित्र को तो हम लोग बाद में देखेंगे, पहले देखते हैं कि कहानी। अरे चंदा मामा भी हैं, यानी रात का समय है और चंदा मामा भी आश्चर्य से देख रहे हैं कि हो क्या रहा है है ना? तो चलो पहले हम लोग देखें कि कहानी में आगे क्या है। हाथी बोला, ठीक है, अगले बार तुम्हें ले चलूँगा, पर किसी से कहना मत। ओ, कहानी का नाम अभी हमने क्या बताया? किसी से मत कहना, है ना? तो हाथी बोला, ठीक है, अगली बार तुम्हें ले तो चलूँगा, पर किसी से कहना मत। कल ठीक इसी वक्त मिलना यहाँ पर। और हाथी उड़ गया आसमान में। अब टीटू से रहा ना गया। बच्चों, आपको नहीं भी पढ़ना आता है ना तो कहानी को ध्यान से सुनिए ना, कोई बात नहीं है, धीरे धीरे आप लोग पढ़ना सीख जाएँगे। अब टीटू से रहा न गया, उसने हाथी वाली बात अपनी पत्नी बसंती को बता दी। ओहो, हाथी ने कहा था किसी को मत कहना, लेकिन टीटू ने ये बात किससे बता दी? बसंती को, यानी अपनी पत्नी को। बसंती भी टीटू के साथ जाने की जिद करने लगी। बसंती बोली, मैं भी उड़ूँगी हाथी के साथ आसमान में। टीटू ने कहा, ठीक है, तुम भी चलना, पर किसी से कहना मत। <laughs> मजा आ रहा है ना बच्चों? बसंती ने, टीटू ने कहा, ठीक है, तुम भी चलना, पर किसी से कहना मत। लेकिन बसंती से भी रहा ना गया, उसने बता दिया चाची को। लो, चाची ने बताया चाचा को, चाचा ने दादा को, दादा ने दादी को, दादी ने और पता नहीं किसको किसको बताया। और सब के सब आसमान की सैर के लिए आ गए बाग में, है ना? ठीक उसी जगह पहुँच गए जहाँ पे हाथी आने वाला था। तो आप लोग सोच लीजिए, पहले तो टीटू, उसके पीछे बसंती बसंती के पीछे चाची चाची के पीछे चाचा, उसके पीछे दादा, उसके पीछे दादी, है ना? बहुत सारे लोग हो गए। हाथी आया। इतने आदमी औरतों को देखकर घबराया। हो? हाथी आया, इतने आदमी औरतों को देखकर घबराया। घबराएगा नहीं क्या? वो तो बोला था टीटू को चलेंगे हम लोग आसमान की सैर करने। अब टीटू ने सबको बता दिया। टीटू ने बताया बसंती को, और फिर उसके बाद तो एक दूसरे से बात बढ़ गई। ढेर सारे लोग उड़ने वाले तैयार हो गए, है ना? समझ गए बात? बच्चों, हाथी तो आया, लेकिन इतने आदमी औरतों को देखकर घबराया। पर टीटू और उसकी पत्नी ने सभी को ले जाने के लिए मनाया। फिर टीटू ने पकड़ी हाथी की पूंछ, बसंती ने पकड़े टीटू के पैर। इस तरह सबके सब लटक गए। एक दूसरे के पैर पकड़कर हाथी उड़ चला आसमान में। देख लीजिए कैसे उड़ा, है ना? बसंती ने पूछा, टीटू, वहाँ अंगूर कितने बड़े होते हैं? सेब जितने बड़े। और सेब कितने बड़े होते हैं? तरबूज जितने। तो तरबूज कितने बड़े होते हैं? बहुत बड़े। कितने बड़े? ये इतने बड़े। टीटू ने हाथ फैलाकर बताया। देखो बच्चों, टीटू ने हाथी की पूंछ पकड़ी हुई थी और जब बसंती ने पूछा कि तरबूज कितने बड़े तो उसने अपनी हाथ फैलाकर बता दिया, इतने बड़े। फिर क्या सब गिरे नीचे धड़ाम धड़ाम। कोई पीठ के बल तो कोई कंधे के बल गिरा और सबके ऊपर गिरा टीटू आराम से। मज़ा आया बच्चों कहानी? बच्चों कहानी आपको बहुत रोचक लगी होगी, है ना? अब आपको बताना है कि अंगूर जो हैं हाथी के देश में जो सेब की तरह, है ना? और सेब जो है तरबूज की तरह तो लड्डू कितने बड़े होते होंगे? आपको सोचना है। और रसगुल्ला कितने बड़े? और जलेबी कितनी बड़ी हो, होती होगी वहाँ पे, है ना?
बच्चों, आपको ये भी सोचना है कि टीटू यदि किसी को भी नहीं बताता तो क्या होता, आपको सोचना है है ना? आप इन बातों को सोचते रहिए और तब तक मैं इस कहानी के प्रश्नोत्तर वाले वीडियो बना लेता हूँ और फिर मैं उसे लेकर आता हूँ आपके सामने। ठीक है बच्चों?